गाई सी जुडी हिंसा में जारकन में राची से करीब 100 किलो मीटर दूर भीड ने एक आदमी पर हमला कर दिया और उसके घर को आग लगा दी, मौके पर जब पुलीस पहुची तो उन पर भी भीड ने पत्राफ किया जलता हुआ घर, उनमादी भीड, जमीन पर अधमरा पड़ा ये शक्स, गवा है देश में बढ़ रहे नफरती हमलों का ये तस्वीरे हैं, जहारखंके गिरिडी की, जमीन पर पड़े हुए इस शक्स की गलती सिर्फ इतनी है कि इसके घर के बाहर कोई गाय मरी हुई मिली थी भीड उस शक्स के घर के बाहर एकटा हो गई, उसे घर से बाहर निकाला और उसके घर को आग के हवाले कर दिया फिर उनमादी भीड उस शक्स पर तूट पड़ी उसे मार मार कर अधमरा कर दिया पुलिस आई और घायल को गाड़ी में डाल कर अस्पताल ले जाने लगी भीड ने पुलिस की गारी को घेर लिया और घायल शक्स को पुलिस की गारी से उतार कर खुले मैदान में डाल दिया गया घंटों तक भीड का यही तांडव चलता रहा घायल शक्स जमीन पर पड़ा कराहता रहा पुलिस ने लाठी चलाई तो भीड ने पुलिस पर पत्राव कर दिया जब भीड पुलिस पर भी हावी होने लगी तो पुलिस ने हवाई फायर किये फिर किसी तरह से गहल शख्स को अस्पताल पहुँचाया गया बीते कुछ साल में गाहे से जुड़ी हिंसा और नफरत के हमलों की तादाद अचानक बढ़ गई है अब यह जो हो रहा है यह मौबोकरसी है यह डिमोकरसी नहीं है लेकिन क्या नफरत के यह हमले सिर्फ कानून विवस्था का मामला है या फिर इसके पीछे कोई संगटित गिरोह काम कर रहा है उधर Amnesty International ने भारत के मुसल्मानों पर हो रहे नफरत के हमलों की निंदा की है संगठने सरकार से ऐसे हमले रोकने के लिए तुरंत कालवाई करने की मांगी है विरो रिपोर्ट गो निउस